सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बता सकती है कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाईं प्रदान करती है हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योगत एक कंप्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाईं जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का भुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आधी-ाधी सुविधाईं प्राप्त करा सकती अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रूरत नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कंप्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने ही दू, शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी नहीं तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगैर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो यह मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा, क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इंटरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ हाँ, इंटरनेट के जरिये ये सभी सुविधाएं आप अपने गाव में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट के सुविधा मुबाइल फोन तर भी उपलब्द है, क्या ये सत्य है? हाँ, रोहन, न केवल मुबाइल फोन बलकि आजकल लोग स्मार्ट फोन अत्वा टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं ये सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है, क्या आप मुझे कम्प्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में सिखा सकती हैं? बिलकुल रोहन, कृपया बैट जाईए, मैं आपको कम्प्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ, बाकी आप लोग भी बैट जाईए, जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है, कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है, जिसका उप्योग, आकडों, वसूचनाओं के संकलन, वः प्रसंसकरण के लिए किया जाता है हम कम्प्यूटर से क्या क्या कर सकते हैं? कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों वः मित्रों से जुड़ा जा सकता है रेल टिकेट बुक कर आई जा सकते हैं, बैंक खाते में लेंदेन किया जा सकता है, सूचनाओं एकत्रित की जा सकती हैं, खेल खेले जा सकते हैं, गाने सुने जा सकते हैं, और सिनेमा पिच्चर देखी जा सकती है अब हम computer वो उसके विभिन हिस्सों के बारे में सीखते हैं A computer is divided into two parts hardware and software The computer and all the equipment connected to it are called hardware Software is the set of instructions that the computer follows in performing a task आपका मतलब है कि screen पर दिखने वाले सभी icons software होते हैं हाँ रोहन, software computer में program होते हैं जिनसे हम भाती-भाती के काम करते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए जिनसे computer बनता है Computer के तीन अंग होते हैं पहला input device, दूसरा processing device, तीसरा output device जैसे एक tractor को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है ठीक उसी तरह computer में data भरने निर्देश अथवा सूचनाई संकलित कर विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है इन चितरों को देखो, ये कुछ input devices हैं जिनका प्रयोग computer में होता है ये input device निम्न है pen drive, mouse, keyboard, cd, microphone, keyboard और mouse प्राथमिक input devices है सामाने keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते है क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रयोग किसले किया जाता है अंक बटनों की सहायता से calculator की भाती computer में अंक भरे जाते है नविकेशनल बटन मार्ग दर्शक बटन होते हैं जो monitor पर page दिखने में सहायक होते है प्रोग्राम में page up बटन विशेश के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है प्रोग्राम में page down बटन विशेश के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है प्रोग्राम में Home बटन करसर को विशय के आरंभ में ले जाता है प्रोग्राम में End बटन करसर को विशय के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कंप्यूटर में पठनीय विश्य में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादातर लेक संपाधन परोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है डिलेट बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाई और मिटाता है बैक स्पेस बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर बाई और मिटाता है ये चार बटन किसका हम के लिए प्रयोग किये जाते हैं? ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं। ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में दाईं की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर दाईं की और ले जाता है। क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो। यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं। यह बटन कंप्यूटर पर सक्रीय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिश्ट किये गए विशेश कारे को निश्पादित करते हैं। ज्यादतर प्रोग्रामों में Escape बटन चल रही प्रक्रीय समाप्त कर देता है। Control और Alternate बटन क्रीय परिवर्तन बटन हैं, जो ज्यादतर प्रोग्रामों में विशेश्ट कारे और माउस की क्रीय को या तो परिवर्तित कर देते हैं, या तो बढ़ा देते हैं। Window बटन Windows के Start मिनू को सक्रिय कर देता है। यह बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे की Task बार के Start बटन पर क्लिक करने से होता है। अब तक हमने Keyboard के विभिन बटनों के बारे में सीखा, अब हम Mouse के बारे में सीखते हैं। Mouse एक दिखाने, निर्देशन करने वाला यंत्र है, जिसका प्रयोग Computer Screen पर दिखने वाले विशे, आइकन्स को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है। आप देखेंगे कि जैसे ही Mouse चलाया जाता है, वैसे ही Mouse चलाया जाने की दिशा में एक छोटा तीर Screen पर चलता है। इस तीर को Pointer कहते हैं। Pointer की सहायता से Computer को प्रक्रिया के लिए Data वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं। Mouse पर दो बटन भी होते हैं, बाया बटन और दाया बटन। Mouse के दोनों बटनों के बीच में एक खुमने वाला चक्का भी होता है, जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है। ये Mouse द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं। Mouse के बाया बटन को एक बार दबा कर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना जा सकता है। माउस के दाएं बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया चाह सकता है। माउस के दाएं बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मिनू खुलेगा। घूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को ऊपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है। जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है। उसी तरह कम्प्यूटर में वह यंत्र जो डाटा संग्रहन और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं। कम्प्यूटर प्रोसेसर या CPU प्रोसेस की जाती है। फिर कम्प्यूटर की मैमरी या RAM में संरक्षित की जाती है। जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहूं को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है, जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला थ्रेशर एक आउटपुट मशीन है, उसी तरह कंप्यूटर के साथ परिनाम को दिखाने क जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं, उन्हें आउटपुट यंत्र कहते हैं, मॉनिटर एक बहुत ही सामाने आउटपुट यंत्र है, मॉनिटर स्क्रीन है, जिसका प्रयोग आउटपुट जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है, मॉनिटर दो तर कर निकालता है जिसे hard copy कहते हैं कंप्यूटर पर दिखने वाले किसी चित्र या लेख को soft copy कहते हैं तथा उसे के छपे हुए को hard copy कहते हैं प्रिंटर तीन तरहके होते हैं इंग जेट प्रिंटर लेजर प्रिंटर और dot matrix प्रिंटर स्पीकर एक output यंद्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं स्पीकर के बिना हम गाने अत्वा आवाज विश्यों आदि को सुन नहीं सकते हेड़फोन कम्प्यूटर से आवाज आउटपुट देता है ये स्पीकर की तरहक होते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ती आउटपुट सुन सकता है प्रोजेक्टर एक आउटपुट यंत्र है जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर प्रोजेक्टर का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की इंपुट प्रोसेसिंग वो आउटपुट डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भागें प्रतेक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज दीदी, कम्प्यूटर, साय डाटा कहा संचित करता है? जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्चक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह कम्प्यूटर डाटा संचित करता है जिसे कम्प्यूटर मेमरी कहते हैं Computer की Memory दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य Memory और दुटियक Memory मुख्य प्राथमिक Memory बहुत तेज है इसे RAM कहते हैं इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है Computer की गती RAM पर निर्भर करती है Data और निर्देश मुख्य Memory में संचित रहते हैं जहां से ये Process कर Result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते हैं RAM वह Memory होती है जहां सारे Program संचित किये जाते हैं Computer की गती RAM पर निर्भर होती है Cache Memory वह Memory है जो RAM का अंग होती है और Processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग Processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राप्तमिक Memory सीमित होती है इसलिए असीमित डाटा को सुरक्षित करने के लिए दुवित्यक Memory का प्रयोग करते हैं चुकि कम्प्यूटर दुवित्यक Memory पर सुरक्षित डाटा को सीधे प्रोसेस नहीं कर सकता अतय प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ डिवाइस हैं जो दुवित्यक Memory की तरह कारे करती है Pen Drive, Hard Disk और DVD तो एक कम्प्यूटर डाटा को अबने Memory में कैसे सुरक्षित करता है? कम्प्यूटर सभी सूचनाएं केवल दो अंकों 0 और 1 में संचित करता है एक अकेली binary digit अर्थात 1 अथवा 1 0 को bit कहते हैं 8 bits के group को 1 byte कहते हैं इस सार्णी को देखो इसमें bits और bytes के बीच की संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और hardware को नियंतरत करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं Software कहलाते हैं Software programs निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो कम्प्यूटर को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है Software दो प्रकार के होते हैं Application Software और System Software Application Software वो प्रग्राम होते हैं जो उप्योग करता को कम्प्यूटर में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw एप्लिकेशन सौफ्टवेर के उदाहरन हैं जो प्रग्राम कम्प्यूटर हाडवेर से सीधे जुड़े होते हैं System Software कहलाते हैं कम्प्यूटर चलाने के लिए आपको एक Operating System की आविशिक्ता होती है जो एक System Software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस Activity में भाग लेते हैं प्रते एक प्रेशन के लिए सही विकल्प चुने सही है, अच्छा प्रयाज सही है, अच्छा प्रयाज गिता, ये सब रुचिकर है मैंने पहले कभी भी Computer नहीं चलाया है क्या तुम मुझे बता सकती हो कि Computer कैसे स्थापित किया जाता है और कैसे चलाया जाता है अवश्य जाचा, मैं सब कुछ समझा दूँगी सबसे पहले मैं आपको Computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ ये है Monitor है ये है Television की तरह है और इसकी स्क्रीन पर Output देखा जाता है ये है System Box है इसमें Central Processing Unit अर्थात CPU होता है ये है CPU ही Computer का मुखे दिमाग होता है ये है Keyboard और Mouse है ये हैं दोनों Input Device हैं जिसके द्वारा Computer में डाटा भरा जाता है Computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे मेज पर रखिए तब System Box के बगल में Monitor रखिए System Box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाईसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिने Port कहते हैं अब इस तरह से Monitor System से जोड़ा जाता है System Box Video Port को VGA Port कहते हैं इससे Monitor को जोडने वाले तार को VGA Cable कहते हैं VGA Cable के एक सिरे को System के VGA Port से तथा दूसरे को Monitor से जोड़ा जाता है Keyboard दो प्रकार के Connector वाले होते हैं PS 2 Connector अथवा USB Connector Keyboard को Connect करने के लिए उसके Connector को System के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है Mouse दीन प्रकार के Connector वाले होते हैं PS 2 Connector USB Connector अथवा Serial Connector Mouse को Connect करने के लिए उसके Connector को System के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है उसी तरह यदि आप Printer को जोडना चाहते हैं तो उसके Connector जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समाना अंतर पोर्ट अथवा USB पोर्ट को System के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ दें अब हम Computer को बिजली के Main Board से कैसे जोड़ सकते हैं Computer दो बिजली सप्लाई के तारों के साथ आता है एक बिजली सप्लाई तार को System Unit के बिजली सप्लाई प्लग में तथा दूसरे तार को Monitor के पोर्ट से प्लग करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के पोर्ट से या UPS से जोड़ें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि Computer को कैसे जोड़ते हैं बिल्कुल Computer चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले System Unit वह Monitor दोनों की बिजली सप्लाई चालू करें तब System Unit का Power Button दबा कर उसे चालू करें वह Monitor का Power Button दबा कर उसे चालू करें अब कुछ क्षण इंतिजार करें और देखें की Monitor पर डिस्पले आने लगा है इसे Boot Screen कहते हैं धीरे धीरे सभी Software लोड हो जाएं तो Computer प्रयोग के लिए तयार है धन्यवाद गीता पहली बार नकेवल Computer को देखा है बल्कि उसे चालू करना भी सीखा है हाँ, Computer के विशे में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी अब क्या आब हमें Mobile Phone व टाबलेट के बारे में भी बता देंगी बिल्कुल रोहन मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि Mobile Phone व टाबलेट कैसे चलाते हैं हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाहता हूँ पहले हम Mobile Phone व टाबलेट के विभिन अंगों कारियों व उपयोगों के बारे में चानते हैं जैसे आप जानते हैं कि Basic Mobile Phone एक ऐसा यंत्र है जिससे आप Call कर सकते हैं Call प्राप्ट कर सकते हैं वो Message लिख कर भेज सकते हैं वो प्राप्त कर सकते हैं आधुनिक मुबाइल फोनों में कई तरह की विशिशताएं होती हैं, जैसा की इंटरनेट, खेल, क्यामरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली, यह फोन स्मार्ट फोन कहलाते हैं, कुछ मुबाइल फोनों में दो-दो सिम कार्ट एक साथ ही फिट हो जाते हैं, विभिन अंगों को देखें, गीता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि फोन में सिम व बैटरी कैसे डालते हैं, बिल्कुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें, पहला फोन को स्विच आफ कर दें, और पीछे का कवर निकाल दें, उसके बाद फोन की बैटरी निकाल दें, तब सिम खांचे में सिम डाल दें, अंत में बैटरी वककवर पुनह लगा दें, और फोन को चालू करें, धन्यवाद गीता, मुझे फोन की बैटरी चार्ज करने में भी समस्या होती है, चिंता ना करें, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें, पहला चार्जर क दिवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएं, तब चार्जर को फोन में लगाएं, कुछ समय बाद जब मुबाइल बैटरी फुल दिखाए, तो पहले चार्जर को फोन से निकालें, फिर दिवार से निकालें, मैं आपको सिखाती हूँ कि फोन के बटनों को लॉक वो अनॉ कैसे किया जाता है, हमें बटनों को लॉक क्यों करना चाहिए? चाचा, जब आप लंबे समय तक फोन का प्रयोग न कर रही हूँ, तो उसे लॉक करके रखना अच्छा होता है, इसकी यह प्रक्रिया है, फोन लॉक करने के सिलेक्ट मेन्यू पर जाईए और स्टार बटन अब यह लॉक कैसे खुलेगा? इसे खोलने के लिए फोन का अनलॉक बटन दबाईए और तब स्टार बटन दबाईए में पास यह नया मोबाइल है, और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेष्टाएं कैसे देखें? आप अपने मोबाइल के विशेष्टाएं देखने के लिए पहले मिनू आइकन चुएं या मिनू बटन दबाएं जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाएं उन्हा आरंभ में जाने क आपने के लिए होम आइकन को छुएं या बटन को दबाएं बेसिक फोन अथवा टच स्क्रीन फोन, रिंग टोन, घंटी बदलने के लिए नेमल प्रक्रिया अपनाएं बेसिक फोन के लिए पहले मिनू चुने, फिर सेटिंग, तब टोन चुने और फिर खिसक कर रिंग टो टच स्क्रीन फोन रिंग टोन बदलने की प्रक्रिया पहला Home आइकन को चुए, फिर Menu आइकन को चुए फिर Personalization Settings आइकन को चुए, फिर Setting आइकन को चुए फिर Profile Settings आइकन को चुए तब Ring Tone या Notification Ring Tone आइकन को चुए तब Ring Tone की सुची में खिसक कर अपनी इच्छानुसार Ring Tone चुए तब ठीक OK आइकन को चुए मैं अपने फोन में Alarm सेट करना चाहता हूँ क्या सुबह जल्दी Alarm सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं? निम्न प्रक्रिया से आप स्वेम कर सकते हैं बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने फिर Alarm घड़ी उसके पश्चात Alarm का समय सेट करके सेव चुने फिर खिसक कर Ring Tone पर जाएं यदि आप Alarm को दोहराना चाहते हैं तो चैन के विकल्प में जा दोहराना फिर दिनों का चैन कर संपन चुने टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएं पहले मेनू को चुएं तब घड़ी को चुएं तब अलाम को चुएं अलाम का समय सेट करके सेव चुने दी दी क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ जरूर मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक कंपेक्ट डिवाइस है जो एक स्मार्टफोन अत्वा एक लाप्टॉप अत्वा कंप्यूटर की तरह है आजकल टाबलेट अपने सुविधा जनक आकार और फीचर के सरल उपयोग के कारण बहुत लोकप्रिये हो गए हैं इनका उपयोग हम इंटरनेट पर ब्राउजर, मेल चेक करना, डाउनलोड और किताबें पढ़ने, गेम खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टैबलेट विभिन प्रकार के होते हैं, यहाँ पर कुछ हैं बुकलेट टैबलेट पीसी का सबसे सरल तम रूप है, जो किताब की तरह तिखता है इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्पले होता है और इसकी कारेप्रणाली दोनों तरफ छूने से कारे करती है यह हस्तलेग को पहचानने वाला सौफ्ट्वेर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं स्लेट, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलिट पीसी है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जात इसमें बस एक बड़ा फर्क यह होता है कि इनसे टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है, जिसे 180 डिग्री तक घुमाया भी जा सकता है। हाइब्रिड टाबलेट में स्लेट और कनवर्टिबल टाबलेट दोनों के सबसे अच्छी विशेशताएं सम्मिलित होती हैं। हाइब्रिड टाबलेट अलग हो सकने वाले कीबोर्ड के साथ आते हैं, जो की दिये गए स्लोट के जरिए स्लेट पीसी में जोड़ कर टाबलेट पीसी में बदले जा सकते हैं। एक ड्रग्ड टाबलेट उन उपियोग करताओं के लिए अच्छा है, जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं। इनकी अंदर की हाड ड्राइव जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाउँ बनाता है। यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उपियोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6-7 घंटे चार्ज करना चाहिए, जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए। हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं। इन चर्णों का अनुसरन करो। पहला केबल को चार्जिंग हेड में लगाएं और प्लग को स्टांडर्ड एसी पावर में लगा दें। डिवाइस अपने आप चार्ज होने लगती है। डिवाइस के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए। डिवाइस में उर्जा सनरक्षन हेतू पावर सेव बटन को दबा कर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है। स्क्रीन को पुनह चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करें। डिवाइस को बंद करने का सही तरीका क्या है? जब आपको डिवाइस बंद करनी हो, तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें. पहले, पावर बटन को कुछ खशन के लिए दबा कर रखें. तब टाबलेट को बंद करने के लिए मैनू खुलने पर दिखाई देगा. तब पावर ओफ पर टच कर डिवाइस को बंद करें. एक टाबलेट की होम स्क्रीन एप्लिकेशन फंक्शन मैनू के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है. आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकर्ट फोल्डर को जोड़ करके कस्टुमाइज कर सकते हैं. अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अथवा बाएं खिसकाएं. तो तुमने सीखा कि कैसे लैप्टॉप, कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और टाबलेट को इस्तिमाल करते हैं. अब हम इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं. प्रतीक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने. सही है अच्छा प्रयास. अच्छा प्रयास.